नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज की इस विशेष परिचर्चा में। और आज हम बात करेंगे बहुचर्चित अजमेर यौन शोषण कांड की, जिसके ऊपर इस समय अजमेर फाइल्स नाम की पिक्चर बन रही है और एक और दो मूवीज उसके ऊपर बन रही हैं। और हमारे साथ हैं अनिल नाकरा जी, जिनको इस कांड की गहरी जानकारी है। स्वागत है अनिल जी।
सभी jaipur dialogues के स्टाफ को, चेयरमैन sanjay dixit जी को और jaipur dialogues के सभी दर्शकों को मेरा नमस्ते, प्रणाम।
ये उन्नीस सौ बानवे में सबसे पहले इसका एक समाचार प्रकाशित हुआ था। अजमेर का जो लोकल पेपर है नवज्योति, जिसके अन्य संस्करण राजस्थान के दूसरे शहरों से, दूसरे नगरों से प्रकाशित होते हैं, लेकिन उसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो अजमेर है। तो वो अजमेर वाले नवज्योति समाचार पत्र में उन्नीस सौ बानवे के आरंभ में एक समाचार प्रकाशित होता है। आप वहां से आरंभ करें कि वो क्या समाचार था, कैसा था और वो, वो उसकी क्या पृष्ठभूमि थी इत्यादि।
दैनिक नवज्योति नाम का एक पेपर आज भी छपता है, थोड़ा बहुत, अब उनकी सर्कुलेशन ज़्यादा नहीं है। और ये आज़ादी से पहले नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले शायद छत्तीस या अड़तीस से ही ये छपना शुरू हो गया था। इसके जो ओनर थे कैप्टन दुर्गा प्रसाद चौधरी, अब वो हमारे बीच नहीं है। उन्होंने ये स्टार्ट किया था। एक्चुअल में तो ये स्टार्ट किया था, पहले तो अंग्रेज़ों का ही गुणगान करते थे पेपर वाले दैनिक नवज्योति, लेकिन फिर इन्होंने हवा का रुख बदला और ये एंड के एक दो सालों में ये भारत की आज़ादी की बातें करने लग गए। और फिर ये दुर्गा प्रसाद चौधरी जो कैप्टन है, कैप्टन भी कैसे इनका नाम आया मालूम नहीं है, और ये क्या नाम से स्वतंत्रता सेनानी हो गए। फिर ये इनका बाद में नाम चलने लग गया स्वतंत्रता सेनानी कैप्टन दुर्गा प्रसाद चौधरी। और ये कांग्रेस का समर्थित ही pro, totally pro Congress newspaper था ये अपना। आप भी जयपुर के रहने वाले हैं, आप भी राजस्थान में सब जानते हैं, एक दो ही पेपर छपते थे। पहले छपता था राष्ट्रदूत और दैनिक नवज्योति, उसके बाद आया राजस्थान पत्रिका। तो ये कांग्रेस समर्थित पेपर था। अब उन्नीस सौ बानवे में यहाँ सरकार थी भैरव सिंह शेखावत जी की। उन्नीस सौ सतहत्तर में जब जनता पार्टी और मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने, तो राजस्थान में भैरव सिंह शेखावत मुख्यमंत्री बन गए। नाइनटीन नाइंटी टू में भी भैरव सिंह जी मुख्यमंत्री थे राजस्थान के, और वो
या वो उन्नीस सौ नब्बे के चुनाव में जीत के आई थी एक एक संग, संगठन था, उन उनका एक संगठन था और एक जनता दल और भारतीय जनता पार्टी की मिश्रित सरकार थी जिसके मुख्यमंत्री भैरव सिंह जी शेखावत थे।
हाँ जीत के जीत के आए थे। हाँ, तो ये जब अजमेर कांड की बात,
जी
हाँ जी, तो राज इन सरकार को डाउन करने के लिए उस टाइम वैसे राजस्थान पत्रिका अखबार भी शुरू हो चुका था काफ़ी पहले से ही, वो यहाँ दो अखबारों की लड़ाई से ये मामला खुला। जैसे होता है ना कई बार दो गुट लड़ते हैं, एक दूसरे की पोल खोलते हैं। राजस्थान पत्रिका को माना जाता था जनता पार्टी या भारतीय जनता पार्टी, भैरव सिंह शेखावत का समर्थक पेपर, और दैनिक नवज्योति था <clears throat> वो कांग्रेस समर्थित। अब उन्नीस सौ बानवे में उनके हाथ कुछ फोटो लग गई। मैं अजमेर के बारे में कुछ बताना चाहूँगा कि अजमेर एक राजस्थान का सेंटर में है, तो राजस्थान में जितने भी ऑफिसेज हैं लगभग अब तो सब जगह हो गए हैं।
जी।
जैसे पहले higher secondary board of education Rajasthan का, उसका हेड ऑफिस अजमेर में, आर पी एस सी का हेड ऑफिस अजमेर में, खनन विभाग का हेड ऑफिस अजमेर में। ये अजमेर में इसलिए रखे गए थे कि अजमेर एक सेंटर प्लेस था।
बोर्ड ऑफ रेवेन्यू अजमेर में।
हाँ, सेंटर प्लेस था कि भाई उस टाइम साधन इतने नहीं थे, तो इसलिए।
नहीं, दूसरा कारण भी है अनिल जी, मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे टोकूंगा, वो ये है कि अजमेर जो था वो पूरे राजस्थान में अजमेर अकेला ऐसा क्षेत्र था जो कि सीधे ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रशासित हुआ करता था, डायरेक्टली ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेड था।
हाँ हाँ
तो इस कारण से भी अजमेर का महत्व था, क्योंकि पूरा का पूरा जो बाकी राजस्थान है वो आपके राजे रजवाड़ों, रियासतों और प्रिंसली स्टेट से बना हुआ था। केवल एक ये आपका अजमेर ऐसा था जो कि सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेड या ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेड था, इसलिए भी उसका महत्व काफ़ी माना जाता था। जी।
हाँ, नहीं, मैं आपके बात को आगे बढ़ाते हुए, राजस्थान में सबसे बाद में ये अजमेर जुड़ा था राजपूताना से, और इसमें आपको ध्यान होगा पहले नंबर होते थे आर जे ए राजस्थान के, तो ये आर जे जेड अजमेर का नंबर जेड था, ये राजस्थान में सबसे बाद में जुड़ा था ये। चलो हम अपने मेन मुद्दे पे आते हैं। तो नाइनटीन नाइंटी टू में दैनिक नवज्योति ने कुछ ब्लेंड वो जैसे हल्के करके कुछ फोटो छापी लड़कियों की, और ये फोटो थी, वहाँ एक सोफिया स्कूल है, सोफिया गर्ल्स स्कूल, उसमें लड़कियाँ पढ़ती थी, क्योंकि वो आपने जैसा बताया अभी कि वहाँ सारे बड़े बड़े ऑफिसर्स, रेवेन्यू बोर्ड, इन सब ऑफिसर्स के बच्चे और बच्चियाँ जो हैं सब वहीं थे, और ये सोफिया गर्ल्स स्कूल में पढ़ती थी। तो और इसमें एक बड़ा एंगल दूसरा है, शायद आपको अजीब लगे कि उस ज़माने में जयपुर में भी, अजमेर में भी और सब जगह टांगे चलते थे, घोड़े वाले, और ये टांगे वाले जितने होते थे सब ये मुसलमान होते थे। और मुझे भी बहुत अच्छी तरह याद है, जयपुर में भी ये जो सोफिया स्कूल है, घाट गेट, सांगानेर गेट, इधर यहाँ भी टांगों से ही बच्चे स्कूल में जाते थे, और टांगों के जितने टांगे वाले हैं सब मुसलमान थे। तो उनके साथ धीरे धीरे कुछ कनेक्शन आगे, इसका खुलासा और हो जाएगा बातों में। ये भी एक कारण था कि टांगे वालों ने भी लड़कियों को, क्या नाम से, ये चिश्ती की दरगाह है, आज छुट्टी हो गई कहीं स्कूल में कोई बात हो गई तो दरगाह घुमाने ले जाते थे वो। ये मैं इसका खुद वहाँ अजमेर में रहा हुआ हूँ, मेरे फादर भी सरकारी अधिकारी थे, वो वहाँ उनकी पोस्टिंग रही है, तो मैं खुद जानता हूँ, मैं वहाँ रहा हूँ। ये अजमेर में टांगे वाले ले गए उनको, चिश्ती की दरगाह है, जैसे आज भी देखते हैं कि ज़बरदस्ती नमाज़ पढ़वाने की कोशिश करते हैं, तो ये शुरू से ही चला आ रहा है। तो ये वहाँ ले जाते थे इनको, और धीरे धीरे वहाँ के जो फैमिली है, चिश्ती फैमिली जो है, उन्होंने इनको कैसे धीरे धीरे काबू करना शुरू किया। और ये फिर जब अखबार में खुलासा हुआ तो फिर सब जगह हल्ला मचा, पूरे राजस्थान में, देश में भी कुछ हद तक मचा, वहाँ बंद भी रहा पत्रिका, और इनकी लड़ाई आपस में चली रही थी। तो ये भैरव सिंह जी को, उनकी सरकार को डिफेम करना था, देखो इनके राज में ये सब हो गया। अब इस पे जांच हो रही है, सब हो रहा है। इसमें हमारे कुछ उस टाइम मोबाइल वगैरह नहीं होते थे, तो ये फोटोग्राफर भी इसमें कुछ इन्वॉल्व थे जो फोटो खींचते थे। इसमें मैं आगे बात करने से पहले बताऊंगा आपको, टांगे वाली बात तो मैंने बताई आपको अपना। उस टाइम दुबई जो है वो नया नया उठान पे आया था, दुबई जो बसना शुरू हो गया था पहले से ही, और हमारे यहाँ बाहर ये घड़ियों के, वी सी आर के ये यहाँ नहीं मिलते थे।
जी हाँ,
तो ये दुबई भी एक मुस्लिम डोमिनेटिंग कंट्री है, तो वहाँ उनकी ओपन इकोनॉमी थी, वहाँ वी सी आर मिल रहे हैं, सब मिल रहे हैं। एक अल मंसूर करके एक कंपनी थी वो, जो वहाँ कैसेट्स वगैरह, ये वी सी आर, और अगर आपको ध्यान हो और भी जो पचास से ऊपर के लोग हैं उम्र के, उनको भी ध्यान होगा कि पहले जितनी भी नई फिल्में रिलीज़ होती थी, फ्राइडे को पिक्चर कोई रिलीज़ हुई, फ्राइडे रात को, सैटरडे को ये फिल्में वी सी आर की जो कैसेट होती थी उनमें आ जाती थी। ये सब डब हो गए पायरेटेड कैसेट। ये जितना भी पायरेटेड का धंधा था ये सब दुबई के थ्रू होता था। डेली फ्लाइट से जाना आना, और ये फिर सब वीडियो वाले सब देखते थे जी आज कोई नई पिक्चर आ गई है, तीन घंटे के इतने पैसे लगेंगे, तीन घंटे में कैसेट ला के दे देना। इस टाइप से पिक्चरों का वह पायरेटेड धंधा शुरू हुआ। ये यहाँ इस धंधे इसकी बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि इसमें ये अजमेर के लोग जिनकी हम बात कर रहे हैं ये भी इसमें इन्वॉल्व थे। अजमेर स्मगलिंग का एक बहुत बड़ा मार्केट था, अब तो सब ओपन मार्केट हो गया है। अजमेर में घड़ियाँ मिलना, सीको की, राडो की, वी सी आर सोनी के, सैनियों के, ये सब अजमेर में मिलते थे। और ये सब बिजनेस इन्हीं चिश्ती फैमिली का ही था। मैं नाम लेके कह रहा हूँ, चिश्ती फैमिली का ही बिजनेस था। और इनके लिए ही ये उनको जो बाहर से लोग,
वह वहाँ तो दरगाह बाजार में सारे ही चिश्ती हैं, चिश्ती चिश्ती हैं पूरे। हाँ, हाँ,
हाँ वो सभी चिश्ती बने हुए हैं। और आप आज भी चिश्ती फैमिली को या आप वहाँ जाके देखें, वहाँ सब घराने हैं, आज भी इनके बच्चे और ये जितने भी ये सूफी है, सूफी मतलब है कि भाई बिल्कुल कोई सिंपल लिविंग। और आप जितने भी चिश्ती फैमिली देख लें, ये एक एक डेढ़ डेढ़ किलो सोना पहन के चलते हैं, और इसी सोने से ही ये सब अट्रैक्ट करते थे। और ये जो स्कूल की लड़कियों को जो इन्होंने ब्लैकमेल करना शुरू किया, ये जो बाहर से इनके कनेक्शन थे, दुबई से लोग आ रहे हैं दरगाह में, ये सब उनको कहते हुए अच्छा नहीं लग रहा, ये उनको भी ये प्रोवाइड कराते थे। वहाँ फार्म हाउसेस थे, सब थे, ये उनमें लड़कियों को ब्लैकमेल करते थे, उनकी फ़ोटो वगैरह खींच रखी थी। और पूरी तरीके से डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये दुबई का कनेक्शन भी था। नई नई घड़ियाँ देना, वी सी आर में पिक्चरें दिखाना, ये सब करना, लड़कियों को जो बच्चे हैं उनको ज़बरदस्ती फंसा के लव जिहाद कहें, लव जिहाद तो नहीं है अगर शादी कर लेते तो, लेकिन ये लव जिहाद का पार्ट वन जो है ये अजमेर से ही शुरू हुआ।
मैं इसको तो वैसे तो टेक्निकली तो इसको हम, अ, अजमेर सीरियल रेप केस बोलते हैं।
हाँ वो ज़्यादा ठीक है, वो जिहाद तो नहीं है ये।
और इसका जो मुख्य आरोपी जो फारूक चिश्ती था वो अजमेर यूथ कांग्रेस का प्रेसिडेंट था।
और इसमें मैं यहाँ तक कहूँगा कि ये जो दाऊद इब्राहिम जो आज दुबई में ही बैठा हुआ है, वो इन सब बिजनेस में इन्वॉल्व था। और ये अजमेर के जितने हैं सब इस धंधे से लगे हुए थे। आपको एक और बात शायद आपको पता होगी, आप भी यहीं के हैं, कि कुछ को नहीं मालूम होगी कि जब दुबई शुरू हुआ था तो ये क्या करते थे अजमेर के लोग, फिर बाद में जयपुर में भी इनका बिजनेस बढ़ा लिया था इन्होंने इस टाइप का, कि जैसे यूथ लोग हैं उनको कहेंगे जी आपको फ्री में दुबई घुमा के लाएंगे, अब फ्री में दुबई क्या घुमा रहे हैं उनको, दुबई की टिकट अपने साथ लेके चले गए, वहाँ कहीं भी उनको दो दिन रख दिया, उनके नाम पे जो भी अपना सामान ला सकते थे, मिनिमम मैक्सिमम जो भी है, वो वी सी आर, सीको, रिको, इनकी घड़ियाँ ले लेके आते थे और यहाँ ला के उनको फिर ये बेचते थे। अब जो बच्चों को ले जाते थे, लड़कों को या जिनको भी, वो होते थे कि जी हम दो तीन दिन दुबई घूम के आ गए फ्री में। ये हम भी स्कूल कॉलेज में थे, बहुत अच्छी तरह मुझे ध्यान है, बहुत लोग जाते थे कि साहब तीन दिन के लिए दुबई गए थे, फ्री में रहे, वहाँ ज़्यादा घुमाते नहीं थे। और जिनको ले जाते थे ज़्यादा करा एक दो टी शर्ट दे दी, कोई जूते दे दिए, और उनके नाम पे ये उनके पासपोर्ट पे दुनिया भर के ये सब वी सी आर और ये सब स्मगल का जो सामान होता है, गोल्ड, ये सब दुबई से आता था, वह कैसे, और हवाला बिजनेस भी चलता था। ये अब तो हवाला का क्या स्थिति है मुझे ज़्यादा नहीं मालूम, उस टाइम हवाला पूरे परवान पे था और भैरव सिंह शेखावत सरकार ने इसमें घोषणा करी थी कि इसका क्या कनेक्शन है हवाला से, दुबई से, इसको भी किया जाए। कस्टम सेंट्रल एक्साइज को, इसको फॉरेन पोस्ट ऑफिस को, उनको जांच भी दी गई थी अपनी कि भाई इसमें भी जांच की जाए। लेकिन हुआ क्या कि उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद ढा दी गई छः दिसंबर को। उसके बाद नरसिम्हा राव की सरकार ने गुस्से में आके या अपनी तुष्टिकरण की राजनीति में यू पी की कल्याण सिंह की सरकार बर्खास्त करी, साथ में मध्य प्रदेश की भी बर्खास्त कर दी, जब राजस्थान की भी कर दी, और एक दो जगह और चार सरकार इन्होंने, शायद अगर मैं गलत नहीं हूँ तो बी जे पी,
या चार चार की थी, हिमाचल की थी चौथी।
हाँ हाँ हाँ, चार सरकारें इन्होंने बर्खास्त कर दी, गेहूं के साथ घून भी पिस गया। अब ये अपने मकसद में जो अखबार जो जिसकी हमने पहले बात करी, नवज्योति और राजस्थान पत्रिका की आपसी लड़ाई में हम उसके सपोर्टर हैं, हम उसके सपोर्टर हैं, इस चक्कर में ये केस खुला। उसके बाद बाई चांस भैरव सिंह जी की सरकार या राष्ट्रपति शासन लागू हो गया। फिर उन्नीस सौ तिरानवे में दिसंबर में दोबारा चुनाव हुए और दोबारा भैरव सिंह जी यहाँ के मुख्यमंत्री बने। तब वहाँ के जितने भी अधिकारी थे, कोई एक साल तक कोई जांच नहीं हुई, ब्लैकमेलिंग चलती रही, ये सब होता रहा। हमारी जो राष्ट्रपति शासन या कह लें इनडायरेक्ट केंद्र का शासन, वो चलता रहा और इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम्म चेन, चेन्ना रेड्डी और बलीराम भगत तो उस समय पे गवर्नर थे।
ये छोटे मोटे प्यादे, हाँ गवर्नर बलिराम भगत, तो इन सब के माध्यम से,
पहले चेन्ना रेड्डी थे, बाद में बलीराम भगत थे।
हाँ चेन्ना रेड्डी है आंध्र प्रदेश के, अपना।
या।
तो इनके दोबारा तिरानवे में सरकार आई, भैरव सिंह जी के ऊपर दबाव आया, उन्होंने कोशिश करी कि हम जांच करें, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। इसमें एक मेन कारण था कि जिनकी भी बच्चियों लड़कियों के जाने अनजाने इस इन्वॉल्व हो गई थी, तो उनकी लाइफ का सवाल था। पूरे अजमेर में ऐसा माहौल हो गया था कि लोगों ने अपनी लड़कियों को अजमेर से निकाल के बाहर करा, भी किसी ने रिश्तेदारों के भेज दिया, किसी की शादी हो रही है, शादी टूटने की संभावना हो रही है। तो इन सभी ऑफिसर्स ने भैरव सिंह जी से मिलके ये उल्टा दरखास्त करी कि भाई आप इस जांच को स्लो डाउन कर दो या बंद कर दो। बंद तो नहीं करी, स्लो डाउन हुई, वो जांच आज भी चल रही है। छोटे मोटे प्यादे जैसे हमेशा भारत में होता है, उनको कुछ सज़ा मिली, कुछ नहीं मिली, कुछ फोटोग्राफर पकड़े गए, नहीं पकड़े गए, और ये अपना सब आज भी चल रहा है। और आज भी मैं एक दो चिश्ती फैमिली को जानता हूँ वहाँ, वो आज भी बड़े गर्व से बताते हैं, हमको चिढ़ाते हैं। अभी दो तीन साल पहले तक कहते थे, जब मैं लास्ट मिला था, अब तो मैं दरगाह उधर नहीं जाता हूँ, कि हमने आपकी लड़कियों को ऐसे ऐसे, या शब्द कहना ठीक नहीं है, ये उसको अपना बड़ा गर्व की बात मानते हैं कि हमने आपकी बेटियों के साथ, बहनों के साथ ऐसा ऐसा किया और हमारा कुछ नहीं हुआ। आज भी आप अजमेर में जाएं, जैसा देखें आप, तो वहाँ ये सब खूब मज़े से हो रहा है, इन्हीं के सब ब्लैकमेलिंग चल रही है। आप अंदर जाएं, पूरा कोई पुलिस प्रशासन नहीं है, कुछ नहीं है। मेरी देखी हुई बात है, मैं कई बार अजमेर गया हूँ, मैं अजमेर में रहा हुआ हूँ अपना। ये सब इनका कब्जा है और ये जो पता नहीं क्यों इसको अजमेर को क्यों छोड़ रखा है इन्होंने, ये भी एक जिहादी शहर ही है। अब शायद कुछ कम हुआ है अपना ये।
हाँ, वो जो दरगाह बाजार वाला जो इलाका है वो तो पूरा एक तरह से वो पाकिस्तान जैसा ही है।
वहाँ दूसरा कोई समाज का, सिंधी समाज की वहाँ बहुत दुकानें थी हमारे हिंदुओं की, उन सब को धीरे धीरे वहाँ से भगा दिया है। उनकी दुकानें मन चाहे भाव में खरीद ली है। आप जैसे ही अजमेर पहुँचेंगे, किसी भी होटल में पहुँचेंगे, वो देखेंगे टूरिस्ट आया तो वो अपने आप फ़ोन करके ये दरगाह के इनके जो एजेंट हैं, नुमाइंदे हैं, ये सब आ जाते हैं। हाँ जी दरगाह घुमा लाएँ, दरगाह घुमा लाएँ, आपको भीड़ है, इस मौका है, ये अंदर से लेके जाते हैं आपको दरगाह में, ये करा लो वो करा लो, मैक्सिमम पैसे लुटाने की, आपसे खींचने की कोशिश करते हैं। वहाँ बहुत बड़ी डेग बनी हुई है, क्या नाम से डेगची है, जिसमें ये ईद के ये अपना उर्स के टाइम चावल और ये सब बनाते हैं। वहाँ ये आपको, मैंने खुद देखा है, ये आपको कंपेल करते हैं कि अगर आपके हाथ में कोई घड़ी है, कोई सोने की अंगूठी है, तो ये आप वहाँ फेंक दें, वहाँ फेंक दें, या मतलब मैं तो फेंक नहीं कहूँगा, वो कहते चढ़ा दे। और आप कोई भी चिश्ती को आज भी देख ले, एज ऑन टुडे, सब आधा आधा किलो, एक एक किलो सोने की घड़ियाँ, राडो घड़ियाँ, अब तो खैर घड़ियों का इनका कोई महत्व नहीं रहा। ये इन्होंने जब से ही ये अपनी दादागिरी कर रखी है और कोई भी सरकार इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाई। यही अजमेर कांड में हुआ कि भाई सबको चुप हो जाना पड़ा कि हमारी बहन बेटियों की इज्जत का सवाल है, किसी की शादी टूट ना जाए, किसी की टूट गई। और ये सोफिया कॉलेज था जो, उसकी भी बड़ी डिफेमेशन हुआ, उनके भी डेलीगेशन जा रहे हैं कि जी हमारा कॉलेज जो है वो बदनाम हो रहा है और वो क्रिश्चियन कॉलेज है, तो क्रिश्चियन कॉलेज के बात तो सुनी जाएगी, अगर कोई हिंदू स्कूल होता तो शायद उसकी नहीं सुनते। तो सोफिया गर्ल्स स्कूल की बातें सुनी गई। इसमें मेन चीज़ जो है, इसमें अजमेर कांड में ये जितनी भी लड़कियां थी ये सब दुबई से लोग आते थे, ये उनके लिए ये प्रोवाइड कराने की कोशिश करते थे, इनके फार्म हाउसेज थे आसपास, वहाँ ले जाते थे, करते थे। ये दाऊद इब्राहिम, मैं नाम लेके दोबारा कह रहा हूँ, दाऊद इब्राहिम वगैरह सब इसमें इन्वॉल्व थे। और अजमेर जो है बहुत बड़ा गढ़ रहा है अपना हवाला का, ये इम्पोर्टेड घड़ियों का, वी सी आर का, वी सी पी का और इस टाइप के जितने भी गैजेट्स वगैरह सब होते थे, उनका ये गढ़ रहा है।
मुझे लगता है कि <clears throat> लोगों को समझना चाहिए और कम से कम और कुछ नहीं कर सकते तो इन चिश्तियों के जो ये हरकतें हैं इनको देखते हुए कम से कम ये तो कर सकते हैं कि भाई इनके चंगुल में ना फंसें और दरगाह से तो दूर दूरी बना कर रखें कम से कम। क्योंकि ये तो मैं कई बार कह चुका हूँ कि ये जो आ, कहा जाता है कि सूफ़ी जो है ये शांतिपूर्ण होते हैं, तो इन लोगों को ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का इतिहास भी पढ़ना चाहिए, उससे भी सबक लेना चाहिए और जानना चाहिए कि कोई भी कोई भी जो अपने आप को सूफ़ी कहता है वो हर एक व्यक्ति शरीयत को मानता है।
ये अगर मैं
और अब तो इतनी जानकारी हो गई है, सबको जानना चाहिए कि भैया शरीयत में तो एक ही चीज़ लिखी हुई है कि काफिर को यहाँ जिंदा रहने का हक नहीं है। उसको यदि वो हिदायत, यानी जो जिसको कहते हैं कि साहब की हिदायत आ गई है, और वो हिदायत का मतलब इस्लाम कबूल करने की हिदायत है। जो कोई भी यहाँ जाता है, आप देखें, आप आप गए होंगे क्या दरगाह? मैं तो एक ही बार गया हूँ, उसके बाद दोबारा नहीं गया कभी। <clears throat> तो जब आप दरगाह जाएंगे तो वहाँ पर वो, वो आपसे चादर चढ़वा के और फिर वो कुछ बुदबुदाता है, तो मैंने पता किया क्या बुदबुदाता है, तो बुदबुदाता ये कि या अल्लाह इसको हिदायत दे, ये जो आया है इसको हिदायत दे। लोग वहाँ ये जानते जाते हैं सोच के कि साहब की शायद जो है हमारी मुराद ये पूरी कर देंगे पीर साहब, लेकिन पीर साहब कोई पूरा पूरी नहीं कर सकते काफिर की। पीर साहब केवल उसके लिए ये कह सकते हैं कि अल्लाह इसको हिदायत दे, मतलब इसको इस्लाम कबूल फरमा।
इसको ये इसके दिमाग में ये फितूर पैदा कर कि ये इस्लाम कबूल कर ले। सिर्फ ये होता है दरगाहों पर। लेकिन मैं तो काफ़ी अब लोगों के समझ में आने लगा है और हम लगातार बताते भी रहते हैं, और इसीलिए वो चूंकि वो <clears throat> काफिरों को तो वो इंसान ही नहीं मानते, किताब में लिखा हुआ, बड़ी किताब में, कि वो जो काफिर तो है वो तो कीड़े मकोड़ों से भी गया गुजरा है। सिक्स पॉइंट नाइन सेवन मैं आपको कोट कर देता हूँ। तो इसमें दो लोगों को, दो चार लोगों को सज़ा भी मिली।
इसमें मैं
जो मैंने एक नाम बताया आपको, फारूक चिश्ती, उसको सज़ा मिली और सज़ा को भुगत के बरी भी हो गया। और बरी होने के बाद ऐसा सुनते हैं कि वो फिर से जो है वो दरगाह में उसको एम्प्लॉयमेंट दे दिया गया है। जी
उसकी तो इज्जत बढ़ गई, उसकी तो इज्जत बढ़ गई है। मैं मेरे पास वहाँ के चिश्तियों के नंबर आज भी हैं, उनके मेरे पास मैसेजेस पहले आते थे कि आप बहुत दिनों से आए नहीं, करे नहीं, ये सब है। अब मैंने उनको कई बारी लिखा भी है कि ऐसे ऐसे अब नहीं है, नहीं आप गलत सोच रहे हैं। वो काफ़ी कन्विंस करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अब हमारा इसमें मैं आपको भी धन्यवाद jaipur dialogues को भी दूंगा, ये जागृति लाने में आप जो पिछले तीन साल, लगभग तीन साल से आप ये जो काम कर रहे हैं, इसमें बहुत बड़ा हाथ है। आप जैसा कहते हैं कि भाई दरगाह में जाने हिंदू कम हो गए हमारे फुल। अच्छा, मैं इसमें एक और जोड़ना चाहता हूँ कि आप तो खुद आई ए एस अधिकारी रहे हैं, आप शायद मुझसे ज़्यादा ही जानते होंगे। अजमेर में दुनिया भर की दरगाह के एरिए में लाइटें जल रही हैं और ये कोई लाइट का बिल नहीं है, फ्री लाइटें जलाते हैं करोड़ों रुपए। अजमेर, यहाँ जयपुर विद्युत वितरण निगम है, वहाँ अजमेर विद्युत वितरण निगम है, तो करोड़ों रुपए लॉस में है, कोई पैसे ये बिल के नहीं भरते। आज भी आप देखें, इसका रीज़न मैं बताता हूँ। आज जैसे पहले होते थे, बड़ी अजीब सी लगेगी बात आपको, लॉजिक मेरा शायद अजीब लगे, कि जैसे पहले दो दो सौ वाट के बल्ब होते थे तो हम घरों में जला देते थे या कोई शादी ब्याह कुछ। आज की डेट में कोई भी जो बिजली का बिल भरता है आपके हमारे घर में दो सौ वाट के बल्ब नहीं जलाता। और आप अजमेर की वो जो गुंबद सा है उसमें आज भी देखें आप रात को, और ये जो फ्राइडे को ये जो जलाते हैं वो दो दो सौ वाट की लड़ी वही लाइटें ही लगा रखी है इन्होंने, क्यों बिल तो भरना नहीं है इन्होंने। फ्री में लाइट दे रही है सरकार, चाहे भाजपा की सरकार हो चाहे कांग्रेस की, तो खैर हो तब तो कोई बात ही नहीं है। ये कोई बिजली के बिल नहीं भरते। वहाँ सब मैंने खुद देखा हुआ है, अंदर दरगाह में और बाहर आपको दरगाह से आगे जो बाज़ार है पूरा, गलियों को तो छोड़ दो, वहाँ उस टाइम वी सी आर, हवाला, डॉलर लो आप, रियाल लो, जो मर्जी आए नोट लो, पूरा का पूरा बिजनेस जो है वो ऐसा, कई बारी तो ऐसा लगता है कि हम हिंदुस्तान में हैं कि पाकिस्तान में हैं, किसी मुस्लिम कंट्री में तो नहीं आ गए अपना, बिल्कुल ऐसा माहौल बना रखा है। आज भी उस माहौल में कोई उन्नीस बीस तब्दीली आई, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आया है। और पहले हमारे फोटोग्राफर वगैरह वहाँ होते थे, वो हिंदू भी चले जाते थे कि आप जी ऐसे हाथ लगा के देखें दरगाह की गुम्बद, जैसे ताजमहल में होता था, फोटो खिंचवा ले, हाथ कर दे। वहाँ पहले हिंदुओं को, फोटोग्राफर्स को इजाज़त थी। मैंने ये पढ़ा था कि इन्होंने कानून पास किया है कि दरगाह के अंदर कोई भी बिजनेस, फोटोग्राफी तो अब शायद लोग करवानी लोगों ने छोड़ दिए, सबके पास कैमरे आ गए हैं हाथ में, कोई अंदर फूल बेचने वाला, चादर बेचने वाला बाहर है, इवन जो बाहर भी है वो मुस्लिम्स ही हैं। हिंदुओं को तो अंदर लात मार के पहले से ही इन्होंने निकाल दिया, अब बाहर भी ये क्या नाम से इनको नहीं बैठने देते और पूरा इनका कब्जा है। अब ये पता नहीं हमारी सरकारें जो भी है, हिंदूवादी हैं जो भी है, लेकिन अजमेर जाके आप देखेंगे तो आपकी हम हमारी सबकी गलतफहमी दूर हो जाती है कि क्या सुधार हुआ, कुछ नहीं हुआ। हम आज भी उनको कंसेशन दिए जा रहे हैं। वहाँ की जो मध्यस्थता हुई थी, जो ये भैरव सिंह जी के टाइम कि जी अब आप इस मसले को ख़त्म कर दो, आप आगे से ऐसा नहीं करोगे, सब नहीं करोगे। इस कांड में भी एंड में क्या हुआ, हमारे परिवार या हमारा समाज अपनी इज्जत बचाने के लिए ही झुका, वो नहीं झुके, उन्होंने कोई कंसेशन नहीं दिया। जैसा कि अभी आपने बताया वो जेल से निकल के आ गए हैं, तो उनको तो और ज़्यादा सम्मान मिल गया, उनकी तो इज्जत और बढ़ गई कि ये तो अल्लाह की राह में बहुत अच्छा काम करके आए हैं।
आपने <clears throat> जो कहा, क्योंकि मेरे पास काफ़ी रिपोर्ट्स थी कि लोगों ने अजमेर दरगाह जाना हिंदुओं ने बहुत कम कर दिया है, बल्कि बीच में तो रिपोर्ट ये आई थी कि साठ परसेंट तक कम हो गया। और चूंकि आपके कॉन्टैक्ट हैं तो आप बताएं इस बात में कितनी सच्चाई है।
मेरे पास वहाँ, मैं नाम लेके कहता हूँ, वहाँ शाह नवाज, ऐसे वहाँ कई परिवार हैं जो अपने आप को क्लेम करते हैं कि हम मोइनुद्दीन चिश्ती के परिवार के हैं। उनके मेरे पास फ़ोन नंबर है, उनके पास मैसेज आते हैं, ईद मुबारक, ये मुबारक। पहले तो हम भी कुछ कर देते थे, आपको भी ईद मुबारक, हम भी अज्ञानी कह लो या कुछ भी कह लो, या हमको अकल नहीं थी, क्या नाम है, तो हम वहाँ गए भी थे, हमारा जी कोई मन्नत पूरी हो रही है, सब जा रहे हैं वहाँ। अब उनके मैसेजेस आते हैं, फ़ोन भी आए मेरे पास साल डेढ़ साल पहले तक, तो मैंने उनको जैसे साफ साफ कह दिया कि भाई अब हम जो भी मैंने कह दिया कि अब हम जाग गए हैं, हमें असलियत पता लग गई है, अब हम नहीं आएंगे, तो बड़ी कोशिश करते हैं, नहीं आप एक बार ही आओ, आप हमारे खर्चे पे यहाँ आ जाओ, हम आपको कन्विंस करते हैं ये ऐसा नहीं है, हम आपको बताएंगे सच्चाई क्या है, ये राजनीति हो रही है, इस टाइप से वो कन्विंस करते हैं। क्योंकि उनके तो परमानेंट हम ग्राहक थे, वो हमको लेके जा रहे हैं, अंदर चादर के नीचे सर दे दिया, ऊपर से वो मोर पंखी माला जो है वो ऊपर सर पे मार दी दो तीन बारी और पैसे दे दिए। और आपको वो मैं फिर कह रहा हूँ, वो कंपेल करते हैं कि आप यहाँ सोने का कुछ ना कुछ चढ़ा के जाएं, तो आप जितना सोना चढ़ाएंगे उससे ज़्यादा आपको मिलेगा, खुदा देगा। और आप आज भी फोटो देखें या वहाँ और भी होंगे, आप जाके देखें, वहाँ बड़ी जो डेगचियाँ हैं उनमें बड़ी बड़ी डेग है, उनमें सोने के गहने, अंगूठियाँ, ये सब पड़े होते हैं। और ये करते क्या है, ये सब चिश्ती आपस में बांट लेते हैं। इनके भी वहाँ। अच्छा, मैं इसमें एक बात और बताना चाहता हूँ कि जैसे अब उर्स का महीना आएगा, उर्स के दिन आएंगे, तो चार चालीस पचास फैमिली वहाँ, तीस चालीस जितनी भी एग्जैक्ट नाम नहीं है, तो उनका नंबर लगता है कि जी जुम्मे के दिन तो ये वाले चिश्ती की वहाँ ड्यूटी होगी, जो वहाँ अर्निंग होगी वो हमारी होगी, मंडे को ये होगा, इस दिन ये होगा। ये जो पीक आवर्स हैं, जैसे हमारे प्राइम टाइम है, वैसे इनका जो प्राइम आवर्स है उसमें ये होगा, इतना वो दिया जाएगा। इनमें ऐसे आपस में बंदरबाट होती है। अगर आपने अभी कुछ टाइम पहले पढ़ा हो तो इन चिश्तियों में इसी पैसों को लेके आपसी लड़ाई हो गई थी, तलवारें वगैरह निकल गई थी, मुकदमे दर्ज हुए नहीं हुए मुझे नहीं मालूम, लेकिन खूनी संघर्ष भी इनमें आपस में चिश्तियों में आपस में ही पैसों को लेके होते रहे। और ये चादर चढ़ाओ, वही चादर वापस आ गई, वही चादर चढ़ गई। सारे जितने चिश्ती हैं सबको वहाँ कमरे मिले हुए हैं और सब ने कमरों में फोटो लगा रखी है कि देखो ये उन्नीस सौ साठ में या चाचा नेहरू आए थे, वो चादर चढ़ा रहे हैं। ये जियाउल हक की मेरे <clears throat> जो मैंने <clears throat> sorry Ziaul हक की फोटो उनके कमरे में लग रही है कि देखो ये जनरल जियाउल हक आए थे, मैच देखने आए थे तो यहाँ दरगाह में आए। ये शेख हसीना वाजिद की फोटो है, वहाँ उनकी फोटो लगा रखी है इन्होंने और जगह जगह लगा रखी है। वैसे ये फोटो को इनको मानते नहीं है, पूजा इसमें कीजिए सब हराम है, और फोटो लगा लगा के अपनी दुकानदारी चला रहे हैं।
हम्म
कमरों में इन्होंने फोटो लगा रखी है और ये सब दिखाते हैं सबको कि देखो जी हमारे इतने संबंध हैं, इतने संबंध हैं। इवन मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि वहाँ दाऊद इब्राहिम की फोटो लगाते थे अब लगाते नहीं लगाते मालूम नहीं है।
अच्छा।
हाँ बिल्कुल कंफर्म कि साहब देखो हमारे, हम दुबई घूमने गए थे, हम यहाँ गए थे, ये दाऊद भाई के साथ फोटो है, ये सलमान भाई आए थे, ये शाहरुख खान अपनी वो पिक्चर शुरू होने से पहले यहाँ कर गए थे, ये हमारे हिंदू हैं कैटरीना कैफ, और ये जितनी हैं, ये कौन सी है, ये अपना जो बैडमिंटन खिलाड़ी लड़के दीप दीप उनका नाम याद नहीं है,
हम्म। दीप <clears throat> Deepika Padukone.
हाँ पादुकोण, हाँ ये सब आई हैं, ये सब। अच्छा ये वैसे फिल्मों में हमारी जो ये हमारी समाज की हैं फिल्में में जिस फिल्म की शूटिंग कर रही हैं उसमें तो ये कपड़े छोटे छोटे पहन रही हैं, वहाँ जा रही हैं तो बस एक बुरके की कसर रहती है, बाकी पूरा ऊपर से नीचे तक ढका हुआ, क्योंकि वहाँ इनको अलाउड नहीं है। ये वहाँ जाके जियारत कर रहे हैं, सारे फोटो खींच रहे हैं, सब कर रहे हैं, पूरा ये मार्केटिंग एल्बम बना रखी है इन्होंने। ये आप जाओ आपको एल्बम बना के दिखाएंगे, देखो ये कैटरीना कैफ आई थी, ये सलमान भाई आए थे, ये फलाने साहब आए थे, ये जनरल ज़ियाउल हक आए थे, परवेज़ मुशर्रफ भी वहाँ जा चुके हैं, बेनज़ीर भुट्टो भी वहाँ जा चुकी है। अब वो एक बेनज़ीर भुट्टो की वो सारी फ़ोटो लिए घूम रहे हैं कि साहब ये देखो हमारे पास आई थी, ये हमारे, हम इनके खादिम हैं, ये हैं। इस टाइप से ये पूरा इन्होंने एक गैंग कह लो या एक क्या मेरे को शब्द याद नहीं आ रहा, <clears throat> वो इन्होंने बना रखा। और उसी का नतीजा था, इतने पावरफुल थे कि अजमेर कांड हुआ, किसी ने कुछ नहीं किया, लड़कियों को बेचारे को ब्लैकमेल किया इन्होंने, खूब उनका शोषण किया, कितनी लड़कियों ने आत्महत्या कर ली, लोगों ने केस वापस, शायद मुझे कंफर्म नहीं है कि कुछ केसेस अब तक चल रहे हैं जिनकी लड़
एक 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 या दो, एक केस चल रहा है अभी तक।
हाँ वो जिन लड़कियों को आना पड़ता है उनको आज भी एम्बेरसमेंट हो रहा है, उनके बच्चे बड़े बड़े हो गए, अब बच्चे भी पूछते हैं मुझे अजमेर क्यों जा रहे हो आप, तो क्या जवाब देती होंगी माँ अपने बच्चों को। इस टाइप से <clears throat> इन्होंने कर रखा है। और ये वहाँ मैं ये एक एंगल मैं इसमें जो मैंने बताया दुबई का बहुत बड़ा एंगल था। और ये जितने अब तो टांगे बंद हो गए हैं, ये टांगे वाले थे, ये टांगे वाले इनके एजेंट थे। क्या नाम, सब स्कूलों में टांगों से, जयपुर में, मैं तो जयपुर में ही रहा हूँ, जयपुर में भी टांगों से, हम जवाहर नगर से यहाँ घाट गेट स्कूल आते थे, ये सोफिया वगैरह सब टांगे आते थे सुबह सुबह। उस टाइम कोई कारें बसेस वगैरह इतनी नहीं होती थी, बसेस वगैरह थोड़ी होती थी लेकिन टांगे भी होते थे। और इस सारे मुस्लिम से घाट गेट के, इसके वहाँ अजमेर में भी ये सब इनके एजेंट थे, यही जाके बताते थे और यही करते थे। और ये टांगे वाले, आपको मैं और बात बताऊं, आपको कोई वी सी आर लेना है, कुछ लेना है तो लोग टांगे वालों से पूछते थे, ये टांगे वाले वी सी आर दिलाते थे उसमें।
मेरे फादर खुद इस कस्टम्स एंड एक्साइज में रहे हुए हैं, उनके पास ही ये इंक्वायरी आई थी। अपना जो फॉरेन एंगल है, फॉरेन पोस्ट ऑफिस में ये जो बाहर से सामान आता है, ये टांगे वाले जो एजेंट्स होते हैं, ये इनके एजेंट थे कि भाई हमारे ग्राहक लेके आने हैं। अब जैसे कोई मेरा, जैसे जिसका मैंने नाम लिया, शाह, वो शाह नवाज नाम, तो शाह नवाज ने एक दो चार टांगे वाले अपने बना रखे, सेट कर रखे कि आप जो भी जायरीन लाओगे वो सिर्फ मेरे पास लाओगे। ऐसे ही वहाँ शाह नवाज भी होगा, कोई महमूद भी होगा, कोई हबीबुल्ला भी होगा, कोई रहीमुल्ला भी होगा। सब ने टांगे वाले ये सब मुस्लिम सेट कर रखे थे कि आप लाओ किसी को। और ये मैंने खुद देखा है कि ये टांगे वाले फ्री में ले जाने को तैयार होते थे कि आप बैठो दरगाह फ्री में। तो हमारे हिंदू लोग और बड़े खुश होते थे, देखो आप मंदिर जाएंगे तो वहाँ रिक्शे वाला टांगे वाला हमसे पैसे मांगेगा, ये देखो कितने अच्छे लोग हैं, हमको फ्री में ले जा रहे हैं, और हमको तो फ्री मिल जाए तो हमको चाहिए ही क्या, बस हम फ्री में जा रहे हैं, वहाँ जियारत कर रहे हैं। और आपको वो चादर के नीचे मैंने जैसा बताया हाथ दे के ऊपर फूल के वो मार के निकालो पैसे, सोना चढ़ाओ सोना चढ़ाओ। ये तंग करके सोना आपसे ले ही लेते थे। कोई हम ज़्यादा बेशर्म ही होगा जिसने नहीं चढ़ाया होगा वहाँ, नहीं तो नाइन्टी परसेंट वहाँ कुछ ना कुछ ऐसा हिप्नोटाइज करते हैं कि आप सोने के गहने वहाँ चढ़ाते हैं। और ये सब वही पैसा फिर जैसा आपने कहा कन्वर्जन में लगता है।
जी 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 बिल्कुल। तो <clears throat>
और ये हाँ <clears throat> ये अखबारों की आपसी लड़ाई से ये मामला सामने आया। ये राजस्थान पत्रिका और दैनिक नवज्योति, इनसे ये मामला खोला नहीं तो शायद वैसे भी खुल जाता, लेकिन ये खोला दैनिक नवज्योति ने था, भैरव सिंह जी की बी जे पी के गवर्नमेंट को डाउन करने।
जी हाँ, हाँ, जागरूकता की आवश्यकता है। मुझे लगता है कि सभी को जागरूक रहना चाहिए और इस तरह के जो धंधेबाजी वाली जगह हैं उनसे बचना चाहिए। और तरह तरह इन आपको पता है कि आजकल मज़ार जिहाद जो है वो भी चल रहा है, क्योंकि उनको प्रेरणा यहीं से मिलती है ना। वो देखते हैं कि भाई कि ये हिंदू कितने बेवकूफ़ हैं जो यहाँ जाकर, जहाँ पर ये कामना की जाती है कि भाई ये मुसलमान हो जाएं, उस जगह पे जाकर वो सोचते हैं कि उनकी कोई मनोकामना पूरी हो जाएगी। और इसको देख देख के तरह तरह की लोग और मज़ारें बनाते रहते हैं, फर्जी मज़ारें बनाते रहते हैं। यहाँ तो फिर भी कहा जा सकता है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को यहाँ पे दफनाया गया होगा तो उन्होंने मज़ार बना दी।
मज़ारे
अभी जो बेट द्वारका में हुआ या अभी जो द्वारका है वहाँ हुआ और जूनागढ़ में हुआ, इन सभी जगहों पर मज़ारें ध्वस्त की गई। उनका जब सर्वे किया गया तो पता चला उनके नीचे कोई नरकंकाल नहीं था।
कि केवल ऊपर से पता चला कि एक वो बना देते हैं कब्र जैसा, उसके ऊपर चादर चढ़ा देते हैं और बस बाजार तैयार, और कोई नाम दे देंगे कि साहब पीर बाबा वो। अरे भाई पीर बाबा को खाली सड़क के बीच में, सड़क के किनारे इनकी जगह मरने की जगह मिली थी, उनकी जगह फिक्स होती हैं जहाँ उनको दफनाया जाता है। तो ये पूरा फ्रॉड चल रहा है।
पीर बाबा पीर बाबा सैयद, मैं आपको एक और बात बताऊं, ये पहले तो क्या है सिर्फ हरी चादर बिछाते, खुद ही अपनी तरफ से अपनी जेब से पैसे डाल के और खड़े हो जाते हैं। अब मैं आपको ये जो नया दिल्ली मुंबई हाईवे बना है, ये अलवर से और जयपुर दौसा तक है, अब आगे कंप्लीट हो रहा है, हमारे मोदी जी इसका उद्घाटन करेंगे। इस दर इस रोड पे मैं दो तीन बारी गया हूँ, वहाँ हरी चादरें बिछनी शुरू हो गई हैं मुंबई दिल्ली एक्सप्रेसवे पे। अब वहाँ अभी चादरें बिछ गई है, मैं खुद देख के आया, मैं खुद उसका आई विटनेस हूँ। और चादरें बिछा दी हैं उन्होंने बीच में, क्योंकि जो दोनों साइड की सड़कें हैं,
इस, इस इसका कोई फोटोग्राफ वगैरह कहीं मिले तो जरा भिजवाइए, तो उसको फिर हम भेजें एन एच ए आई पे। और जो
वो इतनी स्पीड में गाड़ी थी कि आगे निकल गए। अब की मैं जाऊंगा दिल्ली वगैरह तो मैं निश्चित, और ये इन्होंने जो साइड में फेंसिंग लगा रखी है कि भाई कोई गाड़ी ऊपर से नहीं आए, कोई नहीं आए, उसके साइड में भी इन्होंने मज़ारे मस्जिदें, मैं एक स्पेशली जाना पड़ेगा, मैं तो भी जाऊंगा स्पेशली, बिल्कुल जहां सड़क है और जहां उनकी फेंसिंग लग रही है, वो स्टील के जो लग रहे हैं, उसके साथ मस्जिदें राजस्थान हरियाणा बॉर्डर पे बन चुकी हैं।
जी हाँ,
वहाँ मुसलमानों के होटल अंदर खुल चुके हैं। इन सड़कों के लिए इतना हैवी टोल ले रहे हैं, लगभग तीन रुपए किलोमीटर टोल पड़ रहा है। उनकी फेंसिंग अभी छः महीने भी नहीं हुए, वो सब फेंसिंग काट दिए हैं, होटल को रास्ते जा रहे हैं। मुस्लिम सारे ट्रक वाले वहीं बीच सड़क में रोकते हैं, एक्सीडेंट होते हैं। आप देखेंगे, पढ़ते होंगे अखबारों में जयपुर में कि इस रोड पे एक्सीडेंट हो गए, पीछे ट्रक में जाके गाड़ी ठोक दी कार वाले ने रात को, गाड़ी है सौ एक सौ बीस पे, अब ट्रक बीच में कैसे रुक गया? वो ट्रक वाले वहीं बीच सड़क में गाड़ी खड़ी करके साइड में उतर के ये मदीना होटल, मक्का होटल, इनमें जाके मुर्गे खा रहे हैं, खाना खा रहे हैं और पीछे से गाड़ियाँ ठुक रही हैं। आपने देखा होगा, मैं खुद पढ़ता रहता हूँ, आप भी पढ़ते होंगे जयपुर में, कि इस रोड पे एक्सीडेंट हो रहा है। और एक्सीडेंट क्यों हो रहे हैं? ये ट्रक बिल्कुल साइड में लगा के खड़ी कर देते हैं, पीछे से रात को गाड़ियाँ हैवी स्पीड में आ रही हैं और वो टकरा रही हैं, वो मर रहे हैं। अभी जयपुर अलवर के एक जो बिजनेसमैन थे, अभी तीन दिन पहले, बहुत बड़े यहाँ उनकी ऑयल इंडस्ट्री थी, उनकी ऐसे ही रात को आ रहे थे, ट्रक खड़ा था, ये ट्रक वालों ने रास्ते में ट्रक लगा दिया, उनकी गाड़ी पीछे से आई, गाड़ी में आग लग गई और वो वहीं मर गए।
ये दूदू अजमेर हुआ, ये तो अलग हुआ है अभी, ये वहाँ का बता रहा। कोई गुप्ता थे, राज सोलवेक्स के नाम से उनकी यहाँ फैक्ट्री है। तो तो ये जो मज़ार और ये सब जो हो रहा है, ये सब अभी तो वहाँ चादरें बिछी हैं, खुद ही पैसे रख देते हैं, सब कर देते हैं, वहाँ खड़े हो गए हैं, हाथ देते हैं। आप जयपुर अजमेर रोड पे जाए, जयपुर से आगरा जाए, वहाँ बड़े बड़े हैवी सड़कें बन गई हैं, लेकिन मज़ारें दौसा के आगे है, मज़ार नहीं हटा पाए, सड़क टेढ़ी निकल रही है। इन्होंने तो पूरा प्लानिंग, लंबी लॉन्ग टर्म प्लानिंग चल रही है इनकी तो, कि सड़कें ऊंची हो गई है।
जी तो
मत हाँ,
जी हाँ, तो अब इस चर्चा को यहीं पर विराम देंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अनिल नाकरा जी, इस बहुत ही संवेदनशील विषय पर जनता के साथ, हमारे दर्शकों के साथ संवाद करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
सबको नमस्ते।